इमारत निर्मानकारिये कामकारों की किचन केट विटरन कारिक्रम भी धक्का मुक्य में महिला की मृत्यू का मामला प्रकाश में आए इस मामले को लेकर राकाप अश्रत पवार कुट शोषिना सहीद अन्य दलों ने भाश्पा पर निशाना साता है इसे शुंकला में आज कॉंग्रेस पार्टी के और से विकास थाकरी के नेश्पत्वा में जिलादी कारी कारले का खेराओ कर कारिवाय की मांग की है महाराष्ट शाष्णां चे कामगार करलेयान मंड़ आनी भारतिय जन्ता पक्षाच्य वतीने सुरेज भट सभागुला में आज कामगार विबागा तरक्ते मदूरानना कीचन विट्च वितरन करना है ते नार आता है शाष्णाचा पैशा तुम्हितरन करने तेना एनार होता यहाची फार मोठी प्रसिद्धी जाली आनि यहाचा साथी खूब लोक जा ठीकानी आले मला वट्टे की आच्चा या काला मदे एका दे गरीब मजूर आला तुम्ही सांगाल क्या में वी सदराची कीट देऊं जालो तो आपनी आची रोजी तोड़ून तिथे आला होता मग आपला तेवड़ा लोकान देने साथी कीट उपलब दाहेत का है मग आपन बोलावले ले लोकान ची दिते व्यवस्ता होना रहेत का है ही सर्व जवाबदारी प्रशाशनाची रहाते हली प्रशाशन एका दे पालिटिकल पार्टी ची मिटिंग असली तो किती लोका एनाराय मनून ते तो नियोजन करते परन्तु या ठीकानी या नागपूर शहराती लेवड़ा मधूरानना दमा केला आपन आनी कीट मेहाचे एवजी तीदा चेंगरा चेंगरी मधे एका मैले ता मृत्यु धाला आथा मलवाटि याला दोसवी कोना है याता शोध घला पाइजे चेंगरा है पोलिस विभागाने याची दक्षता घेतले होदी काई कि इतके लोका यहो न तिथे चेंगरा चेंगरी होईल तो हे नाकपुर करांचा जिवाश यानी मदूरांचा जे विचारे आपने रोजी रोटी कमून खुशी रहाता त्यानना प्रलोबन दाकपुन आपन बोला उला तिथे चेंगरा चेंगरी मदे जीव गेला ही अत्यनत निंदनी ये घटना यानाकपुर शेहरा मदे घड़ लिया है आनी मला वाट या घटने मदे दोशिक होना है याचा शोध वाला पाई थातूर मातूर कारवाई करून चालना नहीं याच्चा वर एक S.I.T. नेंबली पाये याचि चौकशी दाली पाये याच्या जोजो दोशी अदिकारी हसेल पदा अदिकारी हसेल कौंता पक्ष असेल कौंता मंतरी हसेल त्या सरवान वर गुने दाखल दाले पाये ये ही आमची मागनी इस वरान कॉंग्रिस के प्रदेश महासेचेव विशाल मुतिम वार्तवारा कड़ी प्रतिक्रियाद देती वे कहा गया कि कामकारों को किजन केट प्रत्रन करने के कारिक्रम में महिला की वृत्तियों के मामले में कारिक्रम आईजर्ग भाषपा कारिकरताओं के विरुद प्र प्रशासन पीज जिमितार है ऐसा कहती भी कड़ी शब्दों में टिपने की है। प्रशिद्धी की जो ओड है कि पॉब्लिसिटी एट एनी कॉस्ट और वो भी पॉब्लिक्स कॉस्ट तो उसका एक जीता जाकता उदारन जो है वो जो नागपूर की घटना है वो हो यह सवाल यह है कि आपने जो गरीब मजदूर है उनको प्रलोबन दिया और कहा कि हम 20,000 इसी बिल्डिंग में आकर रेजिस्टेशन करना पड़ता है यह आप जोन में जाकर रेजिस्टेशन कर सकते हैं वो ना करते हुए लोगों को वहां बुलाया गया पब्लिक को जमाने के लिए एक पोलिटिकल इवेंट उसको बनाया गया वहां पर बैनर पोस्टर मोधी और फर्णविस के लगे थे तो यह तो इसनों ने आपने उसको एक राजनेतिक इवेंट बनाया और वो किसके एक्सपेंस पर पब्लिक के एक्सपेंस पर और उसका कोई नियोजन नहीं हम जब कोई भी कारेकरम करते हैं एसबी ऑफिस से हमको पूछा जाते है कि आपके तरफ से कितने लोग आने वाले उस तरह से पुलिस उसका नियोजन करता है कुछ भी अगर अफरात अफरी हो गई कोछ चेंगरा चेंगरी हो गई तो पुलिस उसके लिए हमको जिम्मेदार ठरहा थी कि आपने कहा था कि पांसो आएंगे और पांच जार आगए करके आपने जब हजारों लोगों को बुलाना था तो वहाँ पर पुलिस की वेवस्ता करनी चाहे थी नियोलजन करना चाहे था बिना फुजोल वह उर्टी जान झाली गऑई किसलयए क्योंको पुलिक जमा करनी थी मोधी मोधी करना था पेसे करनी ती इस लIG तो यह आपकी सत्ता है इसका मतलब आप कुछ भी करेंगे क्या मांगे आपकी है कि क्या परमिशन लीगी थी कौन से अधिकारी होने ली थी उस डिपार्टमेंट में से किस ने ली थी यह पोलिटिकल प्रोग्राम था तो हमारा कहना है कि सभी लोग इसमें कारवाहिय करकर जवाबदार है उसमें प्राइवेट लोग इनवाले जो किट किट वाट अप करने वाली कंपनी है होगी यह वहां उसमें जो अधिकारी होंगे भारती जन्ता पार्टी के जो पदारिकारी वहां थे जिन्होंने और इस प्रकार से प्रशासन को भी अपने आखे खुलनी च प्रुटिकल पार्टी तो कुछ भी बोलेगी आपको यह देखना पड़ेगा ना हमारे सबका यह कल चल की ऐसी घटना और होंगी बीज़े भी बोलेगी और लाख लोगों को जमा करो फिर हमने देखा कि कहीं ना कहीं इस पूरी घटना में प्रशासन को भी जिम्मेदार विशाल मुत्यमवार इन्होंने बताया और जल से जल कारवाई की मांग भी उन्होंने की है कैमेरा परसन राशकुमार मोर के साथ मैक शितिजादेश मोग बीसीन नियोज नाकोर